प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का। तो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम जो है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान बीकानेर की तरफ से जो है यहाँ पर सत्तर प्रतिशत यानी कि बोर्ड परीक्षा 2023 में जिनके भी सत्तर प्रतिशत अंक और इससे अधिक आए हैं उनको जो है एक मुश्त दस हज़ार रुपये की जो है यहाँ पर आपको जो है स्कॉलरशिप यानी कि छात्रवृत्ति दी जाएगी। और ये किस योजना के तहत आपको दी जाएगी उसके बारे में हम चर्चा करेंगे और किन स्टूडेंट को ये दी जाएगी। देखिए, सभी स्टूडेंट को ये नहीं मिलेगी और क्या इसके जो है रूल्स है वो हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये योजना कौन सी है। तो देखिए, इस योजना का नाम है हितकारी निधि योजना। इसमें एक मुश्त छात्रवृत्ति जो है आपको दी जाती है और इसके आवेदन की अंतिम तिथि कितनी है, एक अगस्त 2023 है। अब हम बात करेंगे कि ये किन को जो है मिलने वाला है। तो देखिए, हितकारी निधि माध्यमिक या प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर के विभागीय कार्मिक जो सेवा में कार्यरत है, यानी कि जो किसमें सेवा में, यानी कि जो सरकारी टीचर हैं या सरकारी एम्प्लॉय हैं उनके बच्चों के लिए ये जो है मिलेगी। और संस्कृत शिक्षा विभाग में कार्यरत कार्मिकों को यहाँ पर छोड़ा गया है, यानी कि उनके बच्चों को ये नहीं मिलेगी। इसके बाद समस्त वर्ग के अधिकारियों कर्मचारियों के पुत्र या पुत्री के माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा आयोजित कक्षा दस की परीक्षा में सत्तर प्रतिशत या अधिक अंक प्राप्त किए हैं प्रति छात्र छात्रा को ग्यारह हज़ार, यहाँ पर देखिए ग्यारह हज़ार रुपये जो है आपको दिए जाएंगे और ये एक मुश्त आपको दिए जाएंगे, यानी कि एक ही बार में ये आपके अकाउंट में आ जाएंगे। तो यहाँ पर यह जरूर ध्यान रखना कि आपके जो है माता या पिता में से कोई भी जो है गवर्नमेंट एम्प्लॉय यानी कि गवर्नमेंट कर्मचारी होना चाहिए, जैसे टीचर हो गया या और भी विभाग में हो सकते हैं। उनके बच्चे ने अगर दसवीं की परीक्षा दी है और उनके सत्तर प्रतिशत या अधिक अंक प्राप्त हुए हैं उनको ये जो है छात्रवृत्ति दी जाएगी। और यह सहायता राशि हितकारी निधि के 2018-19 से अद्यतन नियमित अंशदाता को जो है दे होगी। योजना का लाभ उन आवेदकों को प्रदान किया जाएगा जिन्होंने सत्र 2023 में परीक्षा उत्तीर्ण यानी कि जून 2023 की हो। प्रार्थना पत्र भरते समय एवं संबंधित अधिकारी द्वारा अग्रेषित करवाते समय निम्न बिंदुओं का ध्यान में रखना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए कौन कौन से पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखने हैं, तभी आपको ये स्कॉलरशिप दी जाएगी। तो देखिए, योजना अंतर्गत शिक्षा विभागीय कार्मिक के पुत्र या पुत्री द्वारा माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा आयोजित टेंथ की परीक्षा राजकीय विद्यालय में अध्ययनरत करते हुए उत्तीर्ण की हो, यानी कि जो शिक्षा विभाग में कार्मिक है, केवल शिक्षा विभाग के कार्मिक के लिए यहाँ पर बोला गया है, भले ही वो चपरासी हो कोई भी हो। तो ये, और उनका जो बच्चे ने राजकीय विद्यालय में कि गवर्नमेंट स्कूल में ही जो है यहाँ पर सत्तर प्रतिशत या इससे अधिक प्राप्त की हो, अगर प्राइवेट स्कूल में किया है तो उसको ये स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी। इसके बाद देखिए, विभाग भी ये कार्मिक के पुत्र या पुत्री द्वारा सत्तर प्रतिशत या अधिक अंक जो है प्राप्त किए गए हों वो पात्र होंगे। और योजना अंतर्गत 950 छात्र छात्रा एवं 50 छात्र छात्राएं वरिष्ठ उपाध्याय संस्कृत के उत्तीर्ण हो को देहोगी, यानी कि 950 स्टूडेंट्स को जो है ये स्कॉलरशिप दी जाएगी। ये कैसे देखेंगे, टॉप जो 950 स्टूडेंट है उनको ये यहाँ पर देखा जाएगा, जो कि केवल गवर्नमेंट स्कूल के स्टूडेंट थे। इसके बाद देखिए प्राप्तांक का आधार राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा जो है कक्षा 10 के प्राप्तांक है तथा टॉप 1000 छात्रों को ये राशि जो है दी जाएगी। 950 तो किसको, जो स्कूलों में पढ़ रहे हैं, और 50 छात्र छात्राएं जो वरिष्ठ उपाध्याय में अध्ययनरत हैं। इसके बाद देखिए सहायता राशि हेतु एक निर्धारित प्रपत्र जारी किया जा रहा है तथा प्रार्थना पत्र जारी होने पर प्राप्ति दिनांक के आधार पर सूची तैयार कर जो है राशि प्रदान की जाएगी। आवेदन पत्र निर्धारित प्रारूप में संबंधित अधिकारी से अग्रेषित करवाकर जो है भेजना होगा और वित्तीय वर्ष 18-19 से 2022-23 तक अंशदान कटौती के शेड्यूल एवं की प्रति आवश्यक रूप से संलग्न की जाए। पीडी मद के मामले में जहां से वेतन हुआ है उसकी प्राप्ति संलग्न करें। और इसके बाद देखिए यह सहायता राशि वर्ष जून 2023 में आए परीक्षा परिणाम में उत्तीर्ण हुए हैं पर लागू होगी, यानी कि जिन्होंने केवल 2023 में जो एग्जाम दिया है उसी स्टूडेंट को ये स्कॉलरशिप दी जाएगी। और अपूर्ण प्रार्थना पत्र एवं देरी से प्राप्त प्रार्थना पत्रों पर कोई विचार नहीं किया जाएगा, यानी कि जो प्रार्थना पत्र है उसमें आपको सारी जानकारी अच्छे से भरनी होगी। और कार्मिक के पुत्र या पुत्री को माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर या अन्य राजकीय स्रोतों से इस प्रकार की कोई छात्रवृत्ति प्राप्त की हो वे प्राप्त नहीं होंगे, यानी कि आपने अगर इसी तरह से कोई स्कॉलरशिप प्राप्त की है तो आपको ये स्कॉलरशिप नहीं दी जाएगी। अब हम बात करते हैं कि इसका जो फॉर्म है वो कैसा रहेगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरह का जो है ये फॉर्म रहेगा। तो इसमें आप जो है यहाँ पर आपकी डिटेल भरेंगे, कर्मचारी का नाम भरा जाएगा, कर्मचारी का पद, कर्मचारी का स्थायी पता, यानी कि आपके मम्मी पापा के यहाँ पर ये लिखे जाएंगे, मोबाइल नंबर, कर्मचारी की एम्प्लॉय आईडी यहाँ लिखी जाएगी, छात्र छात्रा का नाम और संबंध लिखा जाएगा, यानी कि आपका बेटा है, पुत्री है, क्या है। और इसके द्वारा जो अध्ययनरत कर रहे हैं वहाँ से जो अधिक अंक प्राप्त किए उसका नाम जो है यहाँ से लिया जाएगा। तो इस तरह से ये जो है यहाँ से आपको ये फॉर्म भरना पड़ेगा। मैं इसकी जो पीडीएफ है वो यहाँ पर जो है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर जो है आपको दे दूंगा, वहाँ से आप इसकी पीडीएफ को ले सकते हो और इसकी प्रिंट निकलवा सकते हो। तो डियर स्टूडेंट्स ये था इस स्कॉलरशिप का जो है पूरा डिटेल मैंने आपको बताई है। इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट्स रहता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, एंड अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें।